मेरे प्रिय भाई बहनों, कई बार हमारे जीवनों में हम निराश हो जाते हैं। मैं कई बार निराश हो गया और I am sure कि आप भी कई बार निराश हो गए होंगे। उदासीनता छा जाती है, जीवन भर चलता रहता है, सवेरे दोपहर शाम, फिर रात, फिर सवेरे दोपहर शाम, इस तरह से दिन कटते जाते हैं और हम अपना जो कार्य है, चाहे वो स्कूल हो, कॉलेज हो, बैंक में हो, घर में हो, आ, कहीं भी क्यों ना हो, हमारे सोसाइटी में आ, एक समय आता है कभी-कभी निराशा सी हाथ लगती है। जो कुछ मैं करने के लिए हाथ उठाता हूँ, लगता है कि बस आ, वो हो नहीं रहा है, आ, मेरी पढ़ाई ठीक से नहीं चल रही, या लोग मेरे बारे में तरह-तरह की बातें बोलते हैं, या परिवार में कुछ झगड़ा रगड़ा है, आ, एक तरह से निराशा आ जाती है, यार मैं क्या करूँ, कैसे करूँ, और एक प्रकार की उदासीनता या डिस्करेजमेंट होता है। और ये शैतान का एक ज़बरदस्त टूल है। मैं आपको बताना माँगता हूँ कि शैतान इस टूल को, इस औजार को मसीहियों के खिलाफ इस्तेमाल करता है और कई बार मेरे खिलाफ भी किया, मेरे जीवन में डिस्करेजमेंट लाया, निराशा लाया, निराशावादी हो गया। कभी-कभी वो बोलते हैं कि यार पता नहीं परमेश्वर है भी कि नहीं, क्योंकि कभी-कभी प्रार्थना का उत्तर एकदम से नहीं आता है और हम भूल जाते हैं कि हम अपनी भावनाओं में आकर के पता नहीं क्या-क्या बकने लगते हैं, क्या-क्या सोचने लगते हैं। मेरे साथ भी कभी-कभी ऐसा हो जाता है, लेकिन बाद में मैं इस बात जो हो जाती है मेरे से, उससे मैं पछताता हूँ कि नहीं नहीं, ये ऐसा नहीं है, और फिर मैं परमेश्वर से माफ़ी माँगता हूँ। डिस्करेजमेंट, उदासीनता, निराशावादी, हमें इन चीज़ों से दूर भागना है और परमेश्वर के समीप आना है। यदि आपके जीवन में ऐसी निराशापन है और डिस्करेज्ड है, तो ये वचन शायद आपके लिए लाभदायक साबित होगा। पहली बात हम देखते हैं कि परमेश्वर ने हमको अनाथ नहीं छोड़ा है, है ना। और जब हम सोचते हैं कि परमेश्वर ने मुझे छोड़ दिया है, बस मैं अब अकेला हूँ, अकेली हूँ, तब आपको ये और समझना है कि परमेश्वर आपके और करीब है। जी हाँ, अब उदाहरण के लिए मैं बताना माँगता हूँ परमेश्वर के वचन से, जब प्रभु यीशु मसीह जाने वाले थे स्वर्ग में, तो उन्होंने कहा मैं तुम्हें मैं तुम्हें अनाथ नहीं छोड़ूँगा। अठारहवां पद, यूहन्ना उसका चौदह और अठारह पद देखते हैं, मैं तुम्हें अनाथ न छोड़ूँगा, मैं तुम्हारे पास फिर वापस आऊँगा, है ना। लेकिन जब तक प्रभु स्वर्ग में है तब तक उसने क्या किया, पवित्र आत्मा आपके लिए और मेरे लिए भेजा। यहाँ पर लिखा हुआ है यूहन्ना चौदह और उसका सोलहवां पद, और मैं पिता से विनती करूँगा और वह तुम्हें एक और सहायक देगा कि वह सर्वदा तुम्हारे साथ रहे, अर्थात सत्य की आत्मा, जिसे संसार ग्रहण नहीं कर सकता, क्योंकि वह न उसे देखता है और न उसे जानता है। तुम उसे जानते हो क्योंकि वह तुम्हारे साथ रहता है और वह तुम में होगा। और जैसे आप जानते हैं कि परमेश्वर के वचन में लिखा हुआ है कि हमारा जो देह है, हमारा जो शरीर है, वो पवित्र आत्मा का मंदिर है और परमेश्वर की आत्मा उस देह में, उस शरीर में रहती है जो प्रभु यीशु मसीह के कहलाते हैं। जी हाँ, तो आप अकेले नहीं हैं, आपके साथ, हमारे साथ पवित्र आत्मा का वास है। वो हमारे साथ रहता है, हमारे दुखी मोमेंट में वो हमें शांति देता है। जी हाँ, तो एक तो बात ये हो गई कि आप कभी भी अपने आप को अकेला ना समझे, क्योंकि आपके साथ पवित्र आत्मा 24 घंटे है, वो कभी नहीं सोता। हम सोते हैं, शरीर थक जाता, हम सोते हैं, लेकिन पवित्र आत्मा हमारी चौकसी करता रहता है कि कोई हमें छूने ना पाए। अगर कभी निराशा की बात आती है तो एकदम प्रार्थना करें, प्रभु पवित्र आत्मा मेरे निराशापन को दूर कर, ठीक है, और पवित्र आत्मा उसी समय आपकी निराशापन को दूर करेगा। आप अकेले नहीं हैं, कहने का मतलब आप, आप, आप अकेले नहीं हैं। ये अगर आप शारीरिक रूप से अगर आप अकेले हैं, कोई नहीं आपके आजू बाजू, पवित्र आत्मा आपके साथ जरूर है। फिर हम देखते हैं कि और भी कई परमेश्वर का वचन है जो हमें इस बात की गवाही देता है कि हमें क्यों निराश नहीं होना चाहिए। अब हमारे हम, हमारे सामने कई प्रकार की प्रॉब्लम आती है, समस्या आती है। शरीर जो है ना, ये <laughs> निराशा कर देता है, बीमारी ठीक नहीं हो रही है, हैं? जो मैं एग्ज़ाम में मुझे मार्क्स लाने थे वो नहीं आया, मेरे एक्सपेक्टेशन से बहुत ही कम मार्क्स आए, या लोग ये अब तरह तरह की बातें आती। नहीं, हमें निराश नहीं होना, हमें ये देखना है कि भाई प्रभु यीशु मसीह अभी भी थ्रोन में है, सिंहासन में है, पवित्र आत्मा मेरे साथ है, तो हमें निराश होने की क्या जरूरत है, नहीं होना। अच्छा, मैं एक और बात बताऊंगा क्यों और निराश नहीं होना, क्योंकि हमें वो द्वितीय आगमन का, जिसे हम कहते हैं रैप्चर, उसके बारे में भी देखना है। मैं आपके लिए पढ़ूंगा पहला थेसलोनियों चार अध्याय, पहला थेसलोनियों और उसका चार अध्याय और सोलह पद से देखिए परमेश्वर का वचन क्या कहता है।
और इस कारण से हमें निराश नहीं होना। इस बात को ध्यान में रखते हुए हमें और उत्साहित होना है कि भाई एक दिन हमारा प्रभु आने वाला है। हाँ, थोड़े समय में शायद निराशा हो सकता है, लेकिन पवित्र आत्मा हमारे साथ है। लेकिन एक और बात है जिससे हमें निराश नहीं होना है, वो है प्रभु यीशु मसीह का आगमन। पहला थेसलोनियों उसका चार अध्याय और सोलह पद, क्योंकि प्रभु आप ही स्वर्ग से उतरेगा, उस समय ललकार और प्रधान दूत का शब्द सुनाई देगा और परमेश्वर की तुरही फूकी जाएगी, और जो मसीह में मरे हैं वे पहले जी उठेंगे, तब हम जो जीवित और बचे रहेंगे उनके साथ बादलों पर उठा लिए जाएँगे कि हवा में प्रभु से मिलें, और इस रीति से हम सदा प्रभु के साथ रहेंगे। इसलिए इन सब बातों से एक दूसरे को शांति दिया करो, एक दूसरे को इनकरेज किया करो, उत्साहित किया करो। क्यों? प्रभु यीशु मसीह आ रहा है आपको लेने, हमें लेने। उन लोगों को जो प्रभु यीशु मसीह पर पूर्ण विश्वास रखते हैं, उन लोगों को जो प्रभु यीशु मसीह से प्यार करते हैं। तो ये एक बड़ी शांति की बात है, ये एक बड़े इंकरेजमेंट की बात है कि हम यहाँ पर ऐसे नहीं पड़े रहेंगे, क्योंकि एक दिन आएँगे हमारे प्रभु यीशु मसीह और हमें स्वर्ग में ले जाने के लिए हमेशा वो तैयार रहेंगे। और बड़े ललकार के साथ जब शब्द सुनाई देगा, तुरही फूकी जाएगी, जो मसीह में मरे हैं वे जी उठेंगे, और जो हम जो जीवित हैं वो बादलों में हमेशा हमेशा के लिए उठा जाएँगे। हालेलुया। अरे साहब, डिस्करेज मत हो, अभी दुनिया का अंत नहीं है। हाँ, यीशु मसीह आने वाला है, तो आपको इसमें इनकरेज होना चाहिए। और इसलिए मैं ये शब्द आपको बार बार बता रहा हूँ कि हम कभी भी डिस्करेज ना हो, निराशावादी ना हो, क्योंकि जब हम निराशा हमारे जीवन में आता है तो हमारा पूरा शरीर पर उसका बड़ा प्रभाव पड़ता है। हम मायूस से रहते हैं, नकारात्मक चीज़ें हमारे जीवन में आ जाती है। ये हमको निकालना है। हम मसीह भाई, हम जीवते परमेश्वर के बेटे और बेटियां हैं, तो निराशावादी का तो सवाल ही नहीं उठता ना, क्योंकि हम मरे हुए नहीं लेकिन जीवित परमेश्वर की आराधना करते हैं। यहोशू की किताब में बड़ा अच्छा पद पाया जाता, मैं आपके लिए पढ़ूंगा। यहोशू की किताब जो पुराने नियम में, उसका पहला अध्याय और नौवां पद, देखिए क्या लिखा हुआ। क्या मैंने तुम्हें आज्ञा नहीं दी? हियाव बांधकर दृढ़ हो जा और भय न खा, और तेरा मन कभी कच्चा ना हो, क्योंकि जहां जहां तू जाएगा वहां वहां तेरा परमेश्वर यहोवा तेरे संग रहेगा।
दुख की वादियों में, परेशानियों में, मिसअंडरस्टैंडिंग में, कुछ चीज़ें जो हमारे को अभी ऐसा लग रहा है कि ठीक नहीं लग रही है, परमेश्वर आपके साथ है। इमैनुअल, परमेश्वर हमारे साथ है, क्योंकि लिखा हुआ है कि हमको हिया बांधना है, इनकरेज होना है। अगर हम डिस्करेज होते रहेंगे तो भैया ना तो पढ़ाई पर इसका अच्छा असर पड़ेगा, ना हमारे संबंधों पर जो दूसरे लोग हैं, और हम निराशावादी बने रहेंगे। नहीं, एक मसीही को कभी भी निराशावादी नहीं होना चाहिए। मैं नहीं बोल रहा हूं कि कभी निराशा नहीं आती, आती है, लेकिन हमें उसको लेकर के बैठ करके बस उसी पर अपना बांसुरी नहीं बजाना है कि यार मैं निराशावादी हूं। नहीं, हम आशावादी हैं, विश्वासी हैं, और हिया बांधकर हमें ये याद रखना है कि परमेश्वर हमारे साथ है। भय न खा और तेरा मन कच्चा ना हो, क्योंकि जहां जहां तू जाएगा वहां वहां तेरा परमेश्वर तेरे संग रहेगा। तो ये परमेश्वर की वाणी है कि हम उसके साथ हमेशा हमेशा रहेंगे। अच्छा, और वो हमारे साथ हमेशा हमेशा रहेगा। एक और पद मैं आपके लिए पढ़ूंगा जो पाया जाता है लूका रचित सुसमाचार, लूका रचित सुसमाचार और उसका 21 अध्याय। यहाँ पर हम प्रभु यीशु मसीह के द्वितीय आगमन के बारे में पढ़ते हैं। 21 अध्याय 25 से 28 पद, देखें क्या लिखा हुआ है। ये द्वितीय आगमन के बारे में है और कैसे क्या-क्या होगा ये आप बाद में पढ़ सकते हैं पूरा अध्याय, लेकिन मैं 25 पद से पढ़ूंगा। और सूरज और चांद और तारों में चिन्ह दिखाई देंगे और पृथ्वी पर देश देश के लोगों को संकट होगा, क्योंकि वे समुद्र के गरजने और लहरों के कोलाहल से घबरा जाएंगे और भय के कारण और संसार पर आने वाली घटनाओं की बाट देखते देखते लोग के जी में जी न रहेगा, निराशावादी रहेंगे, क्योंकि आकाश की शक्तियां हिलाई जाएंगी। तब वे मनुष्य के पुत्र को सामर्थ्य और बड़ी महिमा के साथ बादल पर आते देखेंगे। जब ये बातें होने लगें तो सीधे होकर अपने सिर ऊपर ऊपर उठाना, क्योंकि तुम्हारा छुटकारा निकट है। तुम्हारा छुटकारा निकट है। तो ये जो शरीर परमेश्वर ने हमें दिया है ना, इसमें जो दुख, सुख, रोग, परेशानी जो होती है वो सब निकल जाएगा, क्योंकि हमारा छुटकारा जो है बहुत निकट है। और ये प्रभु यीशु मसीह ने एक चिन्ह, चिन्ह दिए यहाँ पर कि उनके आने से पहले ये सब बातें होंगी।
और आजकल आप जानते हैं कि आ, सबसे बड़ा जो <laughs> कहर के रूप में अगर हमें आ, हमारे इस पर पृथ्वी पर पड़ा हुआ है, सब देश इससे परेशान है, वो है कोरोना वायरस। लेकिन हमें और आपको जो प्रभु के लोग हैं, घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि भाई परमेश्वर के हाथ में हमारा जीवन है ना। बस प्रिकॉशन लीजिए जो भी बातें हैं, और निराश ना होइए कि अरे ये क्या हो रहा है। अरे साहब बहुत कुछ होगा, लेकिन हमारा जीवता परमेश्वर हमको बचाए के बचा के रखेगा, हमारी सहायता करेगा। और इसी शरीर के विषय में जो कई प्रकार की बीमारियों की जड़ हो जाती है वो सब निकल आएगा, क्योंकि हमें एक नया शरीर प्रभु अपनी ओर से देगा। और इसके लिए मैं पढ़ूंगा पहला कुरिन्थियों और उसका पंद्रहवां अध्याय। पहला कुरिन्थियों उसका पंद्रहवां अध्याय और इक्यावन पद से मैं पढ़ूंगा आखिर तक। ध्यान दीजिए, यहां इस प्रकार से देखा लिखा हुआ है, देखो मैं तुमसे भेद की बात कहता हूं कि हम सब तो नहीं सोएंगे, परंतु सब बदल जाएंगे। और नहीं सोएंगे का मतलब है यहाँ पर मर नहीं, मरने का है, मरने से हम सब नहीं मरेंगे परंतु सब बदल जाएंगे। बावन पद, और यह क्षण भर में पलक मारते ही अंतिम तुरही फूकते ही होगा, क्योंकि तुरही फूकी जाएगी और मुर्दे अविनाशी दशा में उठाए जाएंगे और हम बदल जाएंगे। क्योंकि अवश्य है कि वह नाशवान देह अविनाश को पहन ले और यह मरणहार देह अमरता को पहन ले। और जब वह और जब यह नाशवान अविनाश को पहन लेगा और यह मरणहार अमरता को पहन लेगा, तब वह वचन जो लिखा है पूरा हो जाएगा, जय ने मृत्यु को निगल लिया। हे मृत्यु तेरी जय कहाँ रही? हे मृत्यु तेरा डंक कहाँ रहा? मृत्यु का डंक पाप है और पाप का बल व्यवस्था है। परंतु हमारे परमेश्वर का धन्यवाद हो जो हमारे प्रभु यीशु मसीह के द्वारा हमें जयवंत करता है। इसलिए हे प्रिय भाइयों, दृढ़ और अटल रहो और प्रभु के काम में सर्वदा बढ़ते जाओ, क्योंकि यह जानते हैं, जानते हो कि तुम्हारा परिश्रम प्रभु में व्यर्थ नहीं है। कितना आ, उत्साहित वचन, कितना इनकरेजिंग वर्ड्स परमेश्वर के वचन में लिखा हुआ है इस शरीर के बारे में, जो हमारा शरीर जो हम <laughs> जन्म से लेके घूम रहे हैं, और ये शरीर जिसमें रोग लगता है, प्रॉब्लम आती है, बीमारी आती है, चोट लगती है। अरे साहब ये शरीर बदल जाएगा, तो इनकरेज हो, हैं, निराशा में न रहें कि ये क्या हो रहा है, है? नहीं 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 नहीं, परमेश्वर सब जानता है इसके बारे में।
और ये नाशवान जो अविनाश को पहन लेगा, मरणहार अमरता को पहन लेगा। ये तभी होगा जब हम यीशु मसीह के आने तक बाट जोते रहें और अपने विश्वास में अटल रहें। अटल, झुकने ना दे अपने आप को, अपने आप को निराशा में ना डालें, उदासीनता में ना आए। हाँ, लेकिन हमेशा प्रभु के पवित्र आत्मा के उन्माद में हम भरे रहे, एक्साइटेड रहे, क्योंकि हमारा जीवित परमेश्वर एक दिन आने वाला है और इस शरीर को बदल देगा। टोटल ट्रांसफॉर्मेशन, पूरा एक नयापन हमारे जीवन में आएगा। तो भैया हम रोना काहे के लिए है, हैं? ये चीजें छोटी छोटी मोटी चीजें तो होती रहती है। अरे सब बहुत बड़ा इवेंट आने वाला है, हाँ, और इससे हमको एक दूसरे को क्या करना है? उत्साहित करना है। हमें भी उत्साहित करना है और दूसरों को भी उत्साहित करना है जो बेचारे परेशान हैं, निराशा में हैं। हम खुद अपने आप को उत्साहित करें और परमेश्वर के वचन के द्वारा दूसरों को भी उत्साहित करें। और यहाँ लिखा हुआ ना, हे मृत्यु तेरी जय कहाँ रही, हे मृत्यु तेरा डंक कहाँ रहा। परमेश्वर का धन्यवाद हो जो हमारे प्रभु यीशु मसीह के द्वारा हमें क्या करता है, जयवंत करता रहता है। तो ये जो हमारा जीवन जो है ना पृथ्वी में, यहाँ पर हम रहते हैं, तो ये छोटे मोटी चीजें आती रहती है, उसको हम परमेश्वर के हाथ में सौंपें। तो निराशा का जो एंटीवायरस या हल क्या है, क्या सोल्यूशन है? सोल्यूशन ये है, पहली बात हम देखें कि परमेश्वर का आत्मा आपके साथ और मेरे साथ है। जो प्रभु के कहलाते हैं उसका आत्मा हमारे साथ रहता है। तो इससे आपको एक्साइटेड होना, इससे आपको उत्साहित होना, इनकरेजमेंट मिला। फिर दूसरी बात हमने देखा कि भाई यीशु मसीह का आना बहुत जल्दी है, हैं? और जब वो आएगा तुरही के फूकने के समय, तो आपको और मुझको सजग रहना है, अलर्ट रहना है। ये नहीं कि निराशा में डूबे रहे, नहीं, अलर्ट रहना है, क्योंकि एक दिन प्रभु यीशु मसीह हमें लेने के लिए आने वाला है। और इससे हमको भी इंकरेजमेंट होना चाहिए, और जो बेचारे थोड़ा सा निराशा में डूबे हैं उनको भी आप इनकरेज करते रहें। और ये वचन जो मैं आपको दे रहा हूँ इस यूट्यूब के द्वारा, ये आपको इनकरेज करता रहे। फिर हमने देखा परमेश्वर के वचन के द्वारा कि परमेश्वर की प्रॉमिस है। क्या प्रॉमिस है? मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा, मैं तुझे कभी त्यागूँगा नहीं। जो कोई मेरे पास आता उसको मैं कभी ना छोड़ूँगा ना त्यागूँगा। परमेश्वर हमेशा हमारे साथ है, उसकी आत्मा, पवित्र आत्मा हमारे साथ है, प्रभु यीशु मसीह हमारे साथ है, पिता परमेश्वर हमारे साथ है। जैसे मैंने अभी पढ़ा यहोशू एक नौ में कि भय मत खा, मैं तेरा परमेश्वर तेरे साथ साथ जहां जहां भी हो हम वहां पर जाएं। और तो इससे हम आशावान आशावान बने रहें, हैं, निराशावान ना बने। एक बहुत अच्छा पद है जो डेविड लिखता है, दाऊद, और भजन संहिता तेईस आप कैसे भूल सकते हैं, हैं? भजन संहिता तेईस जानते ना आप? भजन संहिता तेईस क्या लिखा हुआ है? मैं पढ़ूँगा आपके लिए। यहोवा मेरा चरवाहा है। अरे साहब, मुझे किस बात की घटी है? मुझे कोई घटी नहीं होगी। शारीरिक रूप से, मानसिक रूप से, आत्मिक रूप से, सामाजिक रूप से, भावनात्मक रूप से। अरे साहब, परमेश्वर जो हमारा चरवाहा है वो सब प्रोवाइड करेगा। हाँ, वो मुझे हरी हरी चराइयों में बिठाता है, वो मुझे सुखदाई जल के झरने के पास ले चलता है, वो मेरे जी में जी ले आता है। धर्म के मार्गों में वो अपने नाम के निमित्त मेरी अगुवाई करता है। क्या बात है, क्या बात है। ये परमेश्वर का वचन ही है जो हमें शांति देता है। उसके प्रॉमिस, उसकी प्रतिज्ञाएँ भरी पड़ी हैं। फिर चौथे पद में क्या लिखा है? चाहे मैं घोर अंधकार से भरी हुई तराई में से होकर चलूं तो भी हानि से न डरूँगा। क्यों? क्योंकि तेरे, तू मेरे साथ है। तेरे सोंटे और तेरे लाठी से मुझे क्या मिलती है? शांति मिलती है। तू मेरे सताने वालों के सामने मेरे लिए क्या करता है? मेज बिछाता है साहब। तूने मेरे सिर पर तेल मला है, मेरा कटोरा उमड़ रहा है। निश्चय भलु, भलाई और करुणा जीवन भर मेरे साथ साथ बनी रहेगी और मैं यहोवा के धाम में सर्वदा वास करूँगा। यह है प्रॉमिस। तो हमें निराश होने की जरूरत है क्या? है? मैं अब आप अपना सिर जरूर हिला रहे होंगे कि हाँ भाई ये तो सही बात है, हमें निराश होने की जरूरत नहीं है। चाहे मैं घोर अंधकार से भरी भरी हुई तराई में से भी जाऊँ, परमेश्वर मेरे साथ है, तो मैं हानि से क्यों डरना है? है? क्यों डरना है? नहीं डरना है। परमेश्वर हमारे साथ है, हमारे शरीर को बदल देगा। तो आइए हम इन बातों को ध्यान में रखते हुए अपने आप को परमेश्वर के हाथ में सौंपे और कहें, प्रभु तू मेरी सुधि ले। जब भी निराशा की आत्मा आती, यीशु मसीह के नाम से उसको निकाल दे। हालेलुया।